आज हम बनाने जा रहे हैं ग्वार फली की बहुत ही टेस्टी सब्जी, जो बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आधा किलो ग्वार की फली ली है, इसके साइड्स को कट करके अलग कर लिया है और लंबे लंबे टुकड़ों में कट करके तीन से चार पानी में धो लिया है। इसके बाद इसको मैंने कुकर में डाला है, लगभग डेढ़ कप पानी डालकर मैं इसको सीटी लगाऊंगी। सिर्फ एक सीटी लग जाए और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और कुकर का प्रेशर रिलीज होने देंगे। इस gwar fali ki sabzi में लहसुन बहुत सारा डलता है, तो मैंने एक पूरा जो पूरा पॉड होता है ना, एक पूरा पॉड छील लिया है और मैं उसको चॉपर में चला लूँगी। इसी के साथ मैं ले रही हूँ लगभग टू टीस्पून अनारदाना, जो सूखे हुए अनारदाने आते हैं, इनका स्वाद ग्वार फली में बहुत ही अच्छा आता है। कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो गया है, एक बार चेक कर लेंगे कि अच्छे से गल गई है। ये देखिए, अब हमारी ग्वार फली गल चुकी है, पानी निकाल दिया है मैंने एक छलनी से छान कर। मैंने कुकर में लगभग तीन टेबलस्पून तेल डाला है और ये जो मैंने गार्लिक चॉप किया था वो डाला है। थोड़ा सा इसको सौते करेंगे, फिर डालेंगे एक हरी मिर्ची। मैंने जो कम तीखी वाली होती है वो हरी मिर्ची डाली है बड़ी सी। इसको भी हल्का सा सौते कर लेंगे। गार्लिक हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, फिर हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर लगभग एक चम्मच, दो चम्मच धनिया का पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। बस इन तीन ही मसालों से ये बहुत ही स्वादिष्ट ग्वार फली बनकर तैयार होगी। मसाला अच्छे से भुन चुका है, अब हम इसमें बॉईल की हुई ग्वार फली डाल देंगे और अच्छे से इसको भूनना है। हम इसको दो से तीन मिनट कंटिन्यूअसली भूनेंगे। हल्का सा जो पानी ग्वार में से निकलेगा ना, उसको भी सुखाना है और थोड़ा सा चम्मच से दबा दबा के ग्वार फली को थोड़ा क्रश करेंगे। पूरा क्रश नहीं करना है, मतलब थोड़ी सी साबुत रहनी चाहिए और थोड़ी सी क्रश की हुई। इससे ग्वार फली का स्वाद बहुत ही स्वादिष्ट आता है। अब ये जो हमने अनारदाना क्रश करके रखा था वो डालेंगे, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इसका। अनारदाना डालकर भी हम दोबारा से दो से तीन मिनट भूनेंगे। ये देखिए अच्छे से पानी सूख चुका है, बढ़िया से हमारी ग्वार फली भुन चुकी है। गैस की फ्लेम को मैंने बंद किया है। ये देखिए कितनी बढ़िया सी ग्वार फली बनी है हमारी, अच्छे से क्रश की हुई, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। तीन चम्मच घी मैंने लिया है पैन में। मैं इसमें डालूंगी एक सूखी लाल मिर्च और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। बस इन दोनों का तड़का हमें ग्वार फली में लगाना है और ग्वार फली हमारी खाने के लिए तैयार है।
एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। बहुत ही जल्दी कुछ ही सामानों से बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी आ जाए। मैं थाली लगा रही हूँ ग्वार फली के साथ। ये मैंने पानी वाला प्याज का अचार और ये कच्चे आम का अचार रखा है। ये दोनों आप मेरे चैनल पे जाके इनकी रेसिपी देख सकते हैं। मैं बहुत प्यार और मेहनत से वीडियो बनाती हूँ, तो प्लीज़ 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 मेरे मोटिवेशन के लिए इस वीडियो को बहुत सारे लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें। अरे वाह, यम्मी!